नमस्कार, Sanskriti PCS के इस यूट्यूब चैनल में आप सभी का स्वागत है। मेरा नाम है प्राची मिश्रा और आज से हम शुरू करने वाले हैं यूपी स्पेशल की हिस्ट्री से संबंधित जो क्लास है उसे। यहाँ पे हम जो पूरा फोकस करेंगे यूपी हिस्ट्री को लेकर के पूरा फोकस करने वाले हैं। हम मेन हिस्ट्री स्ट्रीम में नहीं जाएंगे, जो यूपी से संबंधित हिस्ट्री है उसको डिस्कस करेंगे एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से। तो यहाँ पर मैंने आपको पॉइंट टू पॉइंट नोट्स जो है वो आपको प्रोवाइड करवाई हैं। तो जो भी बच्चे नोट्स चाहते हैं इस क्लास की, आपका वीडियो है वहां पर डिस्क्रिप्शन है, डिस्क्रिप्शन में आपको ये वीडियो का लिंक भी मिल जाएगा और साथ ही साथ pdf लिंक मिल जाएगा। ठीक है, चलिए, तो ये तो बात रही आपके pdf की, क्योंकि आपको क्वेरी इससे संबंधित ज्यादा रहती है। शुरुआत कर लेते हैं हिस्ट्री की। तो जैसे कि आप सभी जानते हो कि जो इतिहास है, जो हमारा पास्ट है, वो बहुत ज्यादा क्या है, रिच रहा है। तो प्राचीन भारतीय इतिहास की यदि बात की जाए तो वो बहुत ही ज्यादा रोचक रहा है। यहाँ पर आप देखोगे मानव प्रजातियां बहुत ज्यादा संगम रहा है मानव प्रजातियों का। यहाँ पर यूनानी आए, शक आए, हूण आए, तुर्क आए, ठीक है। और इन सभी जो शासक थे इन्होंने अपने पीछे बहुत सारे अस्तित्व या अवशेष अपने छोड़े, ठीक है। अनगिनत आप देखोगे कि आपको पत्थरों से संबंधित स्तंभ मिलते हैं, पत्थर पर कुछ उकेरा हुआ मिलता है। तो ये जो अवशेष है ये हमारे इतिहास के, उस समय के इतिहास के जानने में हमारी सहायता करते हैं, ठीक है। तो इन्हीं से संबंधित जो हमारे इतिहास के प्रमुख स्रोत हैं उन पर आज हम बात करने वाले हैं कि कैसे कैसे हमें इतिहास के बारे में जानकारी मिली, हमें कैसे पता चला कि वहां पर उस टाइम का शासक कौन था, वहाँ की शासन व्यवस्था कैसी थी, राज व्यवस्था कैसी थी, वहाँ की जो सामाजिक व्यवस्था है वो कैसी थी। हम मेसोपोटामिया के बारे में पढ़ते हैं, हड़प्पा सभ्यता के बारे में पढ़ते हैं। क्यों बोला गया है कि हड़प्पा जो थी वो पहली ऐसी सभ्यता थी, उसी को क्यों सभ्यता बोला गया, ठीक है। बाकी अदर जो जितनी भी सिविलाइजेशन है उनको क्यों नहीं कहा गया, ठीक है। तो उन्होंने ऐसा क्या अलग कार्य किया गया, इन्हीं सारी चीजों पर आज हम चर्चा करने वाले हैं। अभी दक्षिण भारत में यदि आप देखोगे तो आपको मंदिर दिखाई देंगे पत्थरों के, पूर्वी भारत में जाओगे आपको ईंटों के विहार दिखाई देंगे जो कि आपको बौद्ध से संबंधित बहुत सारी जो चीजें हैं उनके बारे में अवगत कराते हैं। तो इन्हीं को आज हम समझने वाले हैं, पढ़ने वाले हैं। तो चलिए शुरुआत करते हैं क्लास की। सबसे पहले बात करेंगे प्राचीन इतिहास के स्रोत से, इसको शुरू करेंगे। जब इतिहास के स्रोत की बात आती है तो यहाँ पर दो पार्ट में इसको डिवाइड किया जाता है। कौन कौन से दो पार्ट हैं? पहला है साहित्यिक स्रोत और दूसरा है पुरातात्विक स्रोत। साहित्यिक स्रोत में आप देखोगे आपको क्या क्या मिलेगा, वेद मिलेंगे, पुराण मिलेंगे, बौद्ध साहित्य मिलेंगे, जैन साहित्य मिलेंगे, लेखक बहुत सारे जो आप देखोगे विदेशी यात्री आए उन्होंने पुस्तकें लिखी, बहुत सारी पुस्तकें हैं, उनके लेखक हैं, उन्होंने बताया उस समय के बारे में। तो ये सारी जो चीज़ें कवर हो जाती हैं वो हमारे साहित्यिक स्रोत में कवर हो जाती हैं। आज आते हैं हम पुरातात्विक स्रोत, इसका बहुत ही ज़्यादा महत्व भी है। पुरातात्विक स्रोत की यदि बात करें तो इसमें आपका क्या आ जाएगा, अभिलेख, जहां से क्वेश्चंस बहुत ज्यादा पूछे जाते हैं, ठीक है। अभिलेख, सबसे पहला अभिलेख कौन से थे, कौन से अभिलेख पढ़े गए, अशोक के कौन से अभिलेख को कहाँ से कौन उठा करके लाया, किसके द्वारा पढ़ा गया, किस सदी में पढ़ा गया, ठीक है, किस भाषा में लिखे थे, खरोष्ठी में थे, कौन सी लिपि में लिखे गए थे। तो इन सारी चीज़ों को यहाँ पर अभिलेखों में कंपाइल किया गया और यहाँ से आपके पार्ट के क्वेश्चन बनते हैं, ठीक है। तो पुरातात्विक स्रोत में हम क्या पढ़ेंगे, अभिलेख और सिक्कों के बारे में पढ़ेंगे। तो चलिए दो पार्ट मैंने आपको बताया कौन कौन से हैं। सबसे पहले इसको डिवाइड किया जाता है साहित्यिक स्रोत में और दूसरा किया जाता है पुरातात्विक स्रोत में। ये देखिए कुछ इस प्रकार से मैंने इमेज भी लगाई है। ये थे आपके अभिलेख और इनको पढ़ने में क्या है सफलता हासिल करी बहुत सारे हमारे जो वैज्ञानिक हैं उन्होंने। अब बात कर लेते हैं स्रोतों की, जिसमें क्या है साहित्यिक और पुरातात्विक। जब मैं साहित्यिक स्रोत की बात करूंगी तो इसको अगेन तीन पार्ट में डिवाइड किया गया है। सबसे पहले आपके आएंगे ब्राह्मण साहित्य, दूसरे आएंगे ब्राह्मणेतर साहित्य और तीसरे आपके लौकिक साहित्य आ जाते हैं। ब्राह्मण साहित्य में आप देखोगे कि आप वेद पढ़ोगे, वेदांग पढ़ोगे और महाकाव्य पढ़ोगे। क्या थे वेदांग? जब हम पॉलिटी पढ़ते हैं और पॉलिटी का कोई हमें क्रिस्प देते, ठीक है, उसको समझने की पॉलिटी क्या है हमारे लिए कम थोड़ी ना है ये वेदों से, हमारे लिए बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण है। तो वहाँ पे हम लक्ष्मीकांत का एग्जाम्पल लेते हैं। लक्ष्मीकांत बुक बहुत मोटी है, अब इसी को कोई शॉर्ट करके सिंप्लीफाई करके हमें अलग अलग पार्ट्स में दे दे तो वो क्या हो गए, वेदांग हो गए हमारे। तो वेद हमारे टोटल कितने थे, चार, और उसी को समझाने के लिए सरल भाषा में, आसान भाषा में इन वेदांगों की रचना की गई। और इसी के बाद आ जाते हैं महाकाव्य। बात कर लेते हैं इनकी ऑथेंटिसिटी की, यानी कि ये कितने ऑथेंटिक साक्ष्य हैं। तो जो आप देखोगे कि जो पुरातात्विक हैं वो बहुत ज़्यादा इनको ऑथेंटिक सोर्स नहीं मानते हैं इतिहास के जानने का, क्योंकि यहाँ पर जो बातें की गई हैं कि इतने बड़े-बड़े महल थे, समुद्र आप देखोगे कि क्या था, पत्थरों पत्थरों को डाल करके उन्होंने पूरा पार कर दिया। तो यहाँ पे जो अतिशयोक्ति बहुत ज़्यादा देखने को मिलती है, इसीलिए पुरातात्विदों ने इन्हें बहुत ज़्यादा ऑथेंटिक सोर्स नहीं माना है। ऑथेंटिक सोर्स जो माना गया है, आप देखोगे यहाँ पे जो यात्रा वृत्तांत हैं, यूनानी लेखक, रोम लेखक, साहित्यिक रचनाएं हैं, बौद्ध और जैन ग्रंथ हैं, इनको थोड़ा बहुत ऑथेंटिसिटी दी गई है। उसके बाद सबसे ज़्यादा आप देखोगे अभिलेख और सिक्कों को ऑथेंटिक माना गया है। ब्राह्मणेतर साहित्य में आप क्या जाते हैं, बौद्ध और जैन से बौद्ध और जैन से संबंधित जो साहित्य है वो। लौकिक साहित्य में साहित्यिक रचनाएं आ जाएंगी, यात्रा वृत्तांत आ जाएंगे और यूनानी एवं रोम लेखक, ठीक है, कि भाई किसके फाह्यान कब आया, ठीक है, ह्वेनसांग कब आया, ठीक, हिस्टोरिका किसके द्वारा लिखी गई है, हेरोडोटस के द्वारा लिखी गई है। तो ये सारी जो इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं वो इसके अंतर्गत आपके आ जाएंगी। दूसरा है पुरातात्विक स्रोत, जहाँ पे मैंने बात किया अभिलेख और सिक्कों की, कि कौन से सर्वप्रथम सिक्के चलाए गए, सबसे ज़्यादा सोने के सिक्के किस शासनकाल में चले, पंचमार्क आहत सिक्के, ठीक है, कौन कौन टाइप के सिक्के थे, ये सारी चीज़ें आपको इसमें देखने को मिलती हैं। शुरुआत करेंगे अब कहाँ से हम, सबसे पहले बात करेंगे हम वेदों से, ठीक है, जो कि हमारा क्या है, ब्राह्मण साहित्य। वेदों की यदि बात की जाए तो सबसे पुराना एक तरीके का हम कहते हैं कि ये प्राचीनतम ग्रंथ है जो हमें इतिहास के बारे में जानकारी देता है।
इसकी रचना किसके द्वारा की गई है, क्वेश्चन में पूछते हैं आपके पीसेस में क्या इफेक्ट्स आते हैं मोस्टली। तो यहाँ पर पॉइंट टू पॉइंट बात करेंगे। वेदों की रचना की गई है महर्षि कृष्ण द्वैपायन वेदव्यास जी के द्वारा, ठीक है। अब चारों वेदों को संकलित करके उसको कहा क्या जाता है, तो उसको हम कहते हैं संहिता। जो चारों वेद हैं उनको हम क्या कहते हैं, एक साथ यदि बोला जाए तो उसको संहिता कहा जाता है। आगे बात करेंगे तो हमारे वेद कौन कौन से हैं, चार वेद जिनको हम कहते हैं क्या है, संहिता कहते हैं। सबसे पहला है ऋग्वेद, सबसे पुराना और सबसे पहला वेद ऋग्वेद है। इसके बाद आ जाता है यजुर्वेद, तीसरा है आपका सामवेद और चौथा है आपका अथर्ववेद। इन वेदों में आप देखोगे कि हमारे पूजा करने की विधि कैसी होनी चाहिए, संगीत का आविष्कार किस वेद से हुआ है, इन सारी चीज़ों के बारे में चर्चा की गई है, ठीक है। तो सबसे पहले शुरुआत कहाँ से करेंगे, ऋग्वेद की। वेदों के उच्चारणकर्ता को क्या कहते थे, तो ऋग्वेद के उच्चारणकर्ता को होत्र कहते थे। तो ये किसके उच्चारणकर्ता है, ऋग्वेद के। यजुर्वेद के उच्चारणकर्ता को हम क्या कहते थे, तो अथर्वयु कहते थे ऋग्वेद के उच्चारणकर्ता को। बात आ जाती है सामवेद के उच्चारणकर्ता को क्या कहते थे, तो उद्गाता कहते थे। क्या कहते थे, उद्गाता कहते थे, ठीक है। और वही यदि मैं बात करूं अथर्ववेद के उच्चारणकर्ता को क्या कहा जाता था, तो इनको क्या कहा जाता था, ब्रह्मा, ठीक है। ये क्या होते थे, ब्रह्मा होते थे जो इन वेदों के उच्चारणकर्ता होते थे, ठीक है। जैसे अभी हम क्या कहते हैं, टीचर कहते हैं कि हमें क्या कर रहा है, पढ़ा रहा है कोई। अब कोई स्पेशली लक्ष्मीकांत पढ़ा तो क्या कहते हैं, पॉलिटी के टीचर हैं, ठीक है। वैसे ही यहाँ पे जो इन ऋग्वेदों को पढ़ाता था उनके अलग अलग नाम थे। यहाँ पर इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट चीज़ें जो है वो मेंशन करी है मैंने। मैंने क्या बोला, मैं डीप हिस्ट्री में नहीं जाऊंगी, जो हमारे एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है और जो यूपी के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है हम उन्हीं पर चर्चा करेंगे, ठीक है। सूर्य देवता को समर्पित गायत्री मंत्र की चर्चा की गई है यहाँ पर ऋग्वेद में। बात आती है इसमें मंडल कितने हैं, तो टोटल आपके दस मंडल हैं। एक इंपॉर्टेंट चीज़ है कि ये पहला आपका पद्यात्मक वेद है। यदि आपसे कभी क्वेश्चन पूछा जाता है कि पहला पद्यात्मक वेद कौन सा था, तो आपका ऋग्वेद पहला पद्यात्मक वेद था, ठीक है। सूक्त की यदि बात की जाए तो टोटल इसमें एक हजार अट्ठाईस सूक्त हैं और वर्तमान में यदि मैं बात करूं इसमें मंत्रों की संख्या, तो अलग-अलग सोर्सेज से आपको अलग-अलग यहाँ पर संख्या जो है वो मेंशन की गई है। तो हम मोटा-मोटी ये मान के चलेंगे कि ग्यारह हजार के आसपास यहाँ पर क्या है, वर्तमान समय में जो मंत्र हैं वो यहाँ पर मेंशन किए गए हैं। एक चीज क्वेश्चन में बहुत ज्यादा पूछी जाती है आपकी, इसके ब्राह्मण ग्रंथ, ऋग्वेद के ब्राह्मण ग्रंथ कौन कौन से हैं, यजुर्वेद के ब्राह्मण ग्रंथ कौन कौन से हैं, सामवेद के कौन से हैं और अथर्ववेद के कौन से हैं। तो यहाँ पर ब्राह्मण ग्रंथ की बात करें तो इसके दो ब्राह्मण ग्रंथ हैं, पहला है ऐतरेय और दूसरा है कौशीतकी, ठीक है। तो इसको याद रखिएगा, पहला कौन सा है, ऐतरेय ब्राह्मण ग्रंथ है और दूसरा है कौशीतकी। इसके बाद आते हैं यजुर्वेद में। इंपॉर्टेंट चीज क्या है, तो यहाँ पे बताया गया है यज्ञों के नियम और उनकी विधियां कि कैसे हमें यज्ञ करने हैं, पूजन करना है, उसकी विधि क्या होनी चाहिए, इसके बारे में चर्चा की गई है हमारे यजुर्वेद में। क्वेश्चन पूछा जाता है यहाँ से कि किस वेद में किसके बारे में बताया गया है, संगीत कहाँ से आया है, सामवेद से आया है।
यज्ञों के नियमों का वर्णन किस वेद में है? यजुर्वेद में है। ठीक, आगे बात कर लेते हैं औषधि के बारे में किसके, किस वेद में बताया गया है? तो अथर्ववेद में औषधि और रोग से संबंधित जो चीजें हैं वो मेंशन करी गई हैं। ये पद की बात करें तो ये गद्य, इस वेद की बात करें तो यह आपके गद्य व पद्य दोनों में लिखा गया है। टोटल इसमें 663 आपके मंत्र हैं। इसके दो ब्राह्मण ग्रंथ हैं, कौन-कौन सा है? शतपथ है और तैत्तिरीय, इसके दो ब्राह्मण ग्रंथ हैं। और यदि मैं ऋग्वेद की बात करूं तो दो है, ऐतरेय और कौशिक की। ठीक है, आगे आ जाते हैं हम सामवेद में। इसको कहते हैं ये भारतीय संगीत का क्या है, जनक माना जाता है। टोटल इसमें सूक्त कितने हैं? तो 1549 टोटल इसमें सूक्त हैं। इसके दो ब्राह्मण ग्रंथ हैं, कौन-कौन से? पंचविश और षडविश। आगे बात कर लेते हैं अथर्ववेद की। इसकी रचना किसने की? तो अंगिरस द्वारा इसकी रचना की गई थी। इसमें रोग और औषधि और जादू टोना, इन सारी चीजों के बारे में चर्चा की गई है। ब्राह्मण ग्रंथ केवल इसका एक ही है, कौन सा है? गोपथ है। क्वेश्चन कैसे आता है? बेसिकली क्वेश्चन आपका पूछा जाएगा, यहाँ पर ब्राह्मण ग्रंथ दे दिए जाएंगे कि निम्नलिखित में से कौन सा ब्राह्मण ग्रंथ अथर्ववेद का है, निम्नलिखित में से कौन सा ब्राह्मण ग्रंथ यजुर्वेद का है, निम्नलिखित में से कौन सा ब्राह्मण ग्रंथ सामवेद का नहीं है। तो आप ये कब बता पाओगे? जब आपको ये जो नीचे दिए गए हैं ना ब्राह्मण ग्रंथ, ये याद होंगे। ठीक है, ये आपको एज it is PPT मिलेगी, पॉइंट टू पॉइंट इसमें चीजें लिखी हैं, आपके रिवीजन के लिए बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है। चलिए आगे बात कर लेते हैं आप वेदांगों की, यानी वेदों को समझने के लिए जिनकी रचना की गई वो थे क्या? वेदांग। ठीक है, ये टोटल आपके थे कितने? छह वेदांग थे। सबसे पहला था शिक्षा, इसमें शिक्षा के बारे में बताया गया। दूसरा था ज्योतिष से संबंधित जो चीजें थी उसके लिए ज्योतिष की रचना की गई। कल्प आता है व्याकरण उच्चारण से संबंधित। निरुक्त यहाँ पे भाषा विज्ञान के बारे में बताया गया और छंद यहाँ पर चतुष्पद श्लोक दिए गए हैं। तो ये आपके छह वेदांग थे जिनकी रचना की गई थी वेदों को समझने के लिए सरल भाषा में। चलिए थर्ड हमारा कौन सा था? महाकाव्य था। महाकाव्य की बात करें तो यहाँ पे आ जाते हैं आपका पुराण। सबसे पहले वैदिक काल के बाद इनकी रचना हुई थी। किसकी? पुराणों की रचना वैदिक काल के बाद हुई है और पुराणों की जो कुल संख्या है वो आपकी 18 है। कितनी है? 18 है। बात करते हैं इसके संकलनकर्ता कौन है, कई बार पूछ लिया जाता है। तो लोमहर्ष एवं उनके पुत्र उग्रश्रवा को इसका संकलनकर्ता कहा जाता है। सबसे प्राचीन पुराण कौन सी है? तो मत्स्य पुराण सबसे प्राचीन पुराण आपकी मानी जाती है। बात कर लेते हैं आप किसकी, तो ब्रह्मोत्तर साहित्य की। अब इसमें दो पार्ट थे, कौन कौन से थे आपका? एक था बौद्ध साहित्य और दूसरा कौन था? जैन साहित्य। तो शुरुआत करते हैं सबसे पहले बौद्ध साहित्य की। आप देखोगे जितने भी बौद्ध साहित्य हैं वो आपको किस भाषा में देखने को मिलेंगे? पाली भाषा में देखने को मिलेंगे। तो एक इंपॉर्टेंट चीज, अगर आपसे प्रश्न आता है कि किस भाषा में आपके जो बौद्ध साहित्य लिखे गए हैं, तो पाली भाषा में लिखे गए हैं।
ठीक है, त्रिपिटक बौद्ध साहित्य का सबसे महत्वपूर्ण ग्रंथ है और इसमें बुद्ध की शिक्षाओं का संकलन किया गया है। ठीक है, विनय पिटक संघ संबंधित नियमों के बारे में बताता है। दूसरा है सूक्त पिटक, जो आपको धार्मिक सिद्धांत क्या है उनके बारे में बताता है। और तीसरा है अभिधम्म पिटक, जिसे अभिधम्म के द्वारा ही लिखा गया था, ये आपके दार्शनिक सिद्धांतों के बारे में चर्चा करता है। तो विनय पिटक में किसकी बात की गई है? संघ से संबंधित जो नियम है, कायदे कानून है, उनके बारे में चर्चा की गई है। दूसरा धार्मिक सिद्धांत, जिसमें बात की है सूक्त पिटक में की है। और तीसरा है अभिधम्म पिटक, जिसमें आपके दार्शनिक सिद्धांतों की चर्चा की गई है। ये सभी लिखे किसमें गए हैं? तो पाली भाषा में ये सभी लिखे गए हैं। आगे बात कर लेते हैं जैन साहित्य की। इसको क्या कहते हैं हम? आगम कहते हैं। जो भी ग्रंथ है इनको क्या कहा जाता है? आगम कहा जाता है। महत्वपूर्ण ग्रंथ इसके कौन से हैं? तो परिशिष्ट पर्व, दूसरा है आपका भट्ट बाहु चरित, तीसरा है आचारांग सूत्र, चौथा है आपका भगवती सूत्र और फिर उसके बाद कालिका पुराण। कल्पसूत्र जिसको लिखा किसने है? भद्रबाहु ने लिखा है। ये पुस्तक है और ये इनके रचनाकार हैं। ठीक है, तो ये ये साहित्य महत्वपूर्ण ग्रंथ इनके द्वारा लिखे गए हैं और इससे संबंधित महत्वपूर्ण चीजें मैंने आपको यहाँ पर मेंशन कर दी हैं। तो यहाँ से हमें इतिहास के बारे में जानकारी क्या मिलती है कि बौद्ध धर्म का प्रचार प्रसार कैसे हुआ, बौद्ध धर्म के समय जो उनके अनुयायी थे वो किस प्रकार के थे, वहाँ का शासन व्यवस्था कैसा था, किन किन राजाओं ने बौद्ध धर्म को अपनाया, कैसे अपनाया, उसके लिए कितनी संगतियां करी। ठीक है, तो इन सारी चीजों के बारे में हम इससे पता चलता है कौन से राजा थे, क्या उन्होंने कहाँ पर जो आपकी मतलब किस जगह पर क्या कार्य किए गए, तो ये सारी चीजें हमें इससे समझ में आती हैं। चलिए आगे देख लेते हैं हम लौकिक साहित्य। लौकिक साहित्य में हमारे साहित्य मेंशन किए गए हैं, तो इनको देखते हैं कौन कौन से साहित्य थे। और एक साइड आपका क्या दे दिया गया है, एक साइड दिया गया है इनके रचनाकार कौन कौन से हैं। चलिए अब ये ठीक है, बौद्ध साहित्य हम पीछे चर्चा कर चुके हैं। ठीक, तो लौकिक साहित्य में आप देखोगे सबसे पहले आ जाता है आपका अष्टाध्यायी, जिसकी रचना किसके द्वारा की गई है? पाणिनि के द्वारा की गई है। और एज it is question पूछा जाता है कि अष्टाध्यायी की रचना निम्नलिखित में से किस लेखक के द्वारा की गई है, तो इसको आपको रटना ही पड़ेगा, दूसरा कोई ऑप्शन नहीं है। तो इसको याद कर लीजिएगा, इससे आपका क्वेश्चन बनेगा, आपके मार्क्स बढ़ जाएंगे। ठीक है, दूसरा है आपका मुद्रा राक्षस, इसको किसने लिखा है? तो विशाख दत्त द्वारा इसकी रचना की गई है। तीसरा है आपका महाभाष्य रचना किसने की है? पतंजलि द्वारा इसकी रचना की गई है। चौथा है आपका कथा सरित सागर, इसको किसने लिखा है? तो सोमदेव ने इसको लिखा है। इसके बाद आता है बृहद कथा मंजरी, किसके द्वारा लिखी गई है? क्षेमेंद्र के द्वारा इसको लिखा गया है। अर्थशास्त्र बच्चा बच्चा जानता है भाई किसने लिखा है, कौटिल्य ने लिखा है। ठीक है, तो यहाँ पर भी बताया गया है कि कैसे आपका जो शासन प्रशासन है वो होना चाहिए, इसके बारे में चर्चा की गई है। आप देखोगे यहाँ पे मौर्य काल के बारे में आपको सारी जानकारी मिल जाएगी। ठीक है, मालविकाग्निमित्र किसके द्वारा लिखी गई है? कालिदास जी के द्वारा लिखी गई है।
हर्षचरित किसने लिखी है? तो बाणभट्ट ने लिखी है। बात करें राजतरंगिणी किसने लिखी है? तो कल्हण ने लिखी है। और वहीं आ जाता है आपका मृच्छकटिकम, ये किसके द्वारा लिखी गई है? शूद्रक के द्वारा लिखी गई है। अब इससे हमें कैसे जानकारी मिलती है? तो जब इन्होंने उस समय के बारे में लिखा, यानी कि वो देख रहे हैं उस पर्टिकुलर टाइम को, समझ रहे हैं, तो उन्होंने वहाँ के शासन के बारे में बताया, राजा के बारे में बताया, क्या नियम थे, कायदे थे, कानून थे। तो ऐसे हमें वहाँ की हिस्ट्री के बारे में जो ऑथेंटिक सोर्स हैं वो पता चलते हैं। ठीक है, तो इसीलिए हम इन्हें इतिहास के स्रोतों में रखते हैं कि ये क्या है, हमारे इतिहास के जानने का एक स्रोत है। ठीक, चलिए आगे बात कर लेते हैं। अब हमारा क्या आ जाता है, यूनानी और विदेशी पुस्तकें, और साथ ही साथ जो यात्री थे और किसके शासनकाल में आए थे, ये महत्वपूर्ण हो जाता है। यहाँ से क्वेश्चन आपके पूछे जाते हैं। हिस्टोरिका पुस्तक किसने लिखी थी? तो हेरोडोटस द्वारा लिखी गई थी। ठीक है, दूसरी है आपकी नेचुरल हिस्ट्री, किसने लिखी है? प्लिनी ने लिखी है। तीसरा है आपका जियोग्राफी, किसके द्वारा लिखी गई है? टॉलमी के द्वारा लिखी गई है। और चौथा है आपका Periplus of the Erythraean Sea, इसको अज्ञात लेखक द्वारा लिखा गया है, लेखक का नाम यहाँ पर नहीं पता है। इसके बाद आ जाते हैं विदेशी यात्री कौन कौन से थे और किसके शासनकाल में आए, यहाँ से भी क्वेश्चन पूछा जाता है। सबसे पहले बात करेंगे फाहियान की। फाहियान चंद्रगुप्त द्वितीय के शासनकाल में आया और उस समय चंद्रगुप्त द्वितीय ने क्या क्या कार्य किए, किस प्रकार से अपना शासन चलाया। और हाँ, एक इंपॉर्टेंट चीज, यहाँ पर जो जिनके शासनकाल में आते थे, मान लीजिए मैं इनके शासनकाल में आई, जैसे कि आप देखोगे अभी जिसका शासन चलता है मीडिया उसकी हो जाती है, तो सेम ये उसी तरह वर्क करता था कि जिसके शासनकाल में जो लेखक आता था, बहुत सारे राजा ऐसे थे तो जानबूझ करके अपनी जो बड़ाइयाँ हैं, जो उन्होंने स्तंभ अभिलेख लिखवाए, वहां पर अपनी चीज़ों को मेंशन किया कि मैंने ये कार्य करवाया है, मैंने ये। अभी आप देखो ना, जय कहीं पर भी कोई नगर पालिका ने कुछ उद्घाटित किया, ठीक है, या फिर कोई रोड बनाई, बहुत बड़ा हाईवे बना, तो वहाँ पे लिखा होता है ना कि ये इनके द्वारा बनवाया गया है। ठीक है, तो उनके हमें ये पता चला ना कि ये इसने कार्य किया है, इसमें हम नहीं जानते, लेकिन आ, आता जाता जो इंसान है उसको पता चल जाता है कि ये प्रधान था जिसने ये खरंजा बनवा दिया। ठीक है, नाम पता चलता है ना उससे। वैसे ही कुछ ये कार्य कर रहे थे। ये क्या करते थे कि जो पुस्तकें थी जिसके शासनकाल में आए, इन्होंने लिखना शुरू किया, उनके बारे में लिखा, उनके शासन प्रशासन के बारे में लिखा, जिससे हमें उसके बारे में जानकारी मिली। ठीक है, हेनसांग की बात की जाए तो हेनसांग सुयुकी। आगे बात करें इत्सिंग, इत्सिंग आया था सातवीं सदी के अंत में। ठीक है, इसके बाद अरिस्टोबुलस, नियारकस और ओनेसिक्रिटस, ये सिकंदर के शासनकाल में आए थे। ठीक है, तो ये सारे विदेशी यात्री हैं जो इनके शासनकाल में आए थे। चलिए अब देख लेते हैं आगे इंपॉर्टेंट चीजें जो हमारा है पुरातात्विक शास्त्र में कौन-कौन से मिले, साक्ष्य कौन-कौन से मिले। उसमें आ जाता है एक आपका अभिलेख और दूसरा सिक्का। सबसे पहले शुरू कहाँ से करेंगे? अभिलेखों से शुरू करेंगे क्योंकि बहुत ही ज्यादा महत्वपूर्ण है। क्या है अभिलेख? अभी राम मंदिर बना, उसके राम मंदिर के पत्थरों में लिखा गया श्री राम या और भी बहुत सारी चीजें लिखी गई। आप राम मंदिर जाओगे ना तो आप देखोगे कि बड़े-बड़े वहां पर लेख लिखे गए हैं, वो ही अभिलेख हैं। वो क्या कर रहे हैं अभी से आप देखोगे कि मा-, मान लीजिए बाई चांस, पाँच हज़ार साल बाद मैं तो नहीं रहूंगी तो आप भी नहीं रहोगे, ठीक है, लेकिन जो लोग रहेंगे उनको ये पता रहेगा कि हाँ यहाँ पर कोई मंदिर था या फिर इसको बनवाया गया था, इस प्रकार से बनवाया गया था, ये हमारी लिपि है। तो कुछ इसी तरीके से हमारे क्या होते हैं, अभिलेख होते हैं, जिससे हमें पता चलता है उस टाइम के बारे में। इसके अध्ययन को हम क्या कहते हैं, तो पुरालेखा शास्त्र या एपिग्राफी इसके अध्ययन को कहा जाता है। किसके अध्ययन को? जो हम अभिलेखों के पढ़ते हैं उसके अध्ययन को, ठीक है। प्राचीन दस्तावेजों की तिथि का जो अध्ययन किया जाता है उसको पुरालिपि शास्त्र या फिर पेलियोग्राफी कहा जाता है। मुहरों, ये जो अभिलेख आपको देखने को मिलेंगे ये मुहरों पर देखने को मिलेंगे। कैसे? जैसे जो मुहरें होती थी उस पर उस टाइम का जो शासक था अपनी मूर्तियां बनवा देता था, या फिर अपने शासनकाल का कोई इंपॉर्टेंट चिन्ह होता था, या देवी देवता होते थे उनको मेंशन करवा देता था। तो सबसे पहले अभिलेख जो आपको देखने को मिलेंगे वो ऐसे सिक्कों और मुहरों पर देखने को मिलेंगे, ठीक है। प्रस्तर स्तंभों, जो स्तंभ थे उसमें आपको देखने को मिलेंगे। स्तूपों, स्तूप विहार उसमें मेंशन किया गया है, यहाँ पर आपको अभिलेख देखने को मिलेंगे। चट्टान ताम्रपत्रों, जो ताम्रपत्र हैं उन पर लिखे जाते थे अभिलेख। तो इस प्रकार से जो आपको पहले अभिलेख हैं ऐसे देखने को मेंशन होते हैं, इन इन पर लिखे जाते हैं। आगे बात करें हड़प्पा संस्कृति के जो अभिलेख हैं उनको अभी तक नहीं पढ़ा गया है। रीजन क्या था नहीं पढ़ा जाने का? क्योंकि इन्होंने अपने अभिलेखों में भावचित्रात्मक लिपि का प्रयोग किया था। भावचित्रात्मक कैसे? मेरे माइंड में मैं शेर लिखना चाहती हूँ, ठीक है, ठीक है, तो मैं क्या करूंगी, उसका इमेज बना दूंगी कि ये क्या है, शेर है, ठीक है, ये क्या है, शेर है, ठीक है। वो अलग बात है कि ये चूहा लग रहा है, ठीक, बट ये शेर है, मेरे अकॉर्डिंग शेर है। अब जिसको नहीं पता होगा तो वो क्या है, क्या समझेगा कि आपने क्या बनाया है ये। तो वैसे ही उनके साथ था, उन्होंने क्या किया था, अपनी जो लिपि थी वो भावचित्रात्मक लिपि थी और उसका प्रयोग किया था, यानी कि उनको सिंबलाइज कर दिया था चीज़ों को। तो उस सिंबल लैंग्वेज में उन्होंने इसको लिखा था, इसलिए इनको अभी तक पढ़ा नहीं जा चुका है। जो सबसे पहले पढ़े जा चुके अभिलेख है वो कौन से हैं, अशोक के अभिलेख है। इसको पढ़ा किसके द्वारा गया था, जेम्स प्रिंसेप के द्वारा पढ़ा गया था, इसको हम आगे पढ़ेंगे, ठीक है। ताम्रपत्रों पर आप देखोगे प्रारंभिक अभिलेख आपको मिला मिलते हैं कहां पर, दक्षिण भारत में, ठीक है। पत्थर के अभिलेख अत्यधिक मात्रा में पाए गए हैं। सबसे पहले अभिलेख किसमें थे, ताम्रपत्रों में थे, और सबसे ज्यादा अभिलेख जो आपको मिलेंगे वो पत्थरों पर लिखे हुए आपको मिलेंगे, ठीक है। सर्वाधिक अभिलेख, सर्वाधिक जो अभिलेख है वो आपके संग्रहित कहाँ पर है, तो मैसूर में सबसे ज्यादा आपके जो अभिलेख हैं उनको संग्रहित किया गया है। आरंभिक अभिलेखों की बात की जाए तो इनकी जो शुरुआत थी और भाषा थी वो अलग-अलग थी। सबसे पहले आरंभिक अभिलेख आपको ईसा पूर्व तीसरी सदी में जो देखने को मिलते हैं वो आपको मिलेंगे प्राकृत भाषा में, ठीक है। तो जो आरंभिक अभिलेख थे वो कौन सी भाषा में थे, प्राकृत भाषा में ईसा पूर्व तीसरी सदी में मिल रहे थे। इसके बाद संस्कृत भाषा में आपको अभिलेख मिलेंगे ईसा पूर्व दूसरी सदी में, और इनका व्यापक प्रयोग, जो संस्कृत भाषा का जो व्यापक प्रयोग शुरू हुआ है वो चौथी और पांचवी सदी के अंत तक आप देखोगे सबसे ज्यादा जो अभिलेख आपको मिलेंगे वो संस्कृत भाषा में मिलेंगे। इसके बाद जो अभिलेख मिले आपको वो प्रादेशिक भाषा में थे, जो नौवीं और दसवीं सदी के अंत में आपको देखने को मिलते हैं। प्रादेशिक भाषा यानी कि उस क्षेत्र में जो भाषा थी उस क्षेत्र में उस अभिलेखों का प्रयोग किया जाने लगा, उनकी प्रादेशिक भाषा वहां पर शुरू हो गई।
ठीक है, आगे बात कर लेते हैं, अभिलेख से कंटिन्यू करेंगे, इसके बाद हम किस पर आ जाएंगे, सिक्कों पर आ जाएंगे। मौर्य, मौर्योत्तर और गुप्त काल के जो अभिलेख हैं वो कार्पस इंस्क्रिप्शन इंडिकेरम नामक जो ग्रंथ है उसमें प्रकाशित किए गए हैं, उनका संकलन करके इसमें प्रकाशित किया गया था उनको। सबसे पुराने अभिलेख आप देखोगे तो हड़प्पा की मोहरों पर आपको दिखाई देते हैं 2500 ईसा पूर्व पर, जिनको क्या किया गया है, पढ़ा नहीं जा सका है अभी तक। ठीक है, ये अभिलेख पढ़े नहीं गए क्योंकि जैसे मैंने बताया कि भावचित्रात्मक लिपि में थे। अशोक के अभिलेख थे ब्राह्मी लिपि में और यही अभिलेख है जिनको सबसे पहले पढ़ा गया। ब्राह्मी लिपि आपकी लिखी जाती है बाएं से दाएं, इससे भी क्वेश्चन बनता है, इसीलिए मैंने यहाँ पर मेंशन किया है। और वही कुछ अभिलेख मिले हैं किसमें, खरोष्ठी लिपि में, जो कैसे लिखी जाती थी, दाएं से बाएं लिखी जाती थी। पाकिस्तान और अफगानिस्तान के जो अशोक के अभिलेख हैं वो आपको और अलग लिपि में मिलेंगे। कौन सी, एक तो यूनानी व अरेमाइक या आरामाइक लिपि भी उसको बोलते थे, इस लिपि में भी इनके पाकिस्तान और अफगानिस्तान के जो अभिलेख हैं अशोक के वो मिलते हैं। आगे बात करें सबसे पुराने पढ़े जा सके अभिलेख ईसा पूर्व तीसरी सदी के अशोक के अभिलेख हैं, जिनको 1837 में जेम्स प्रिंसेप द्वारा पढ़ा गया था। अब इनके अभिलेख मिले थे कहाँ पर, टोपरा और मेरठ में भी, किसके, अशोक के। इस टोपरा और मेरठ के अभिलेखों को फिरोज शाह तुगलक द्वारा कहाँ ले आया गया था, दिल्ली ले आया गया था। ठीक है, तो इनके अभिलेख आप जाओगे, जो भी लोग कुतुब मीनार देखने गए होंगे तो वहां पर भी एक लौह स्तंभ है जहां पर आपको अभिलेख देखने को मिलते हैं। तो उन स्तंभों, ये क्वेश्चन पूछा जाता है कि जो अशोक के जो अभिलेख हैं जो मेरठ और टोपरा में पाए गए थे उन्हें दिल्ली कौन सा शासक लेकर के आया था, तो फिरोज शाह तुगलक द्वारा उन अभिलेखों को दिल्ली लेकर के आया गया था। ठीक है, अब बात कर लेते हैं हम किसकी, सिक्कों की। सिक्के, सिक्कों के अध्ययन को हम क्या कहते हैं, मुद्रा शास्त्र। मुद्रा, सिक्का, पैसा, उसको मुद्रा शास्त्र कहा जाता है। सिक्के जो आपको देखने को मिलेंगे उस टाइम के तांबे के थे, चांदी, सोने, सीसे, मिट्टी, ठीक है, साथ ही साथ आपके कांसा, पोट, पोटीन है, ये प्रोटीन नहीं है, ये पोटीन, पोटीन, सीसा, इस टाइप के जो आपके सिक्के हैं इसमें देखने को मिलते हैं। सिक्कों पर देवताओं के नाम, तिथियां, राजाओं के नाम उल्लेखित थे। तो इससे हमें क्या पता चलता था, तिथि, या फिर वो लोग किस देवता को मानते थे, या फिर उस टाइम का शासक कौन था, इससे हमें ये चीजें पता चल जाती हैं। हिंद यवन शासकों का इतिहास हमें सबसे ज्यादा किससे पता चलता है, सिक्कों से ही पता चलता है। सबसे अधिक सिक्के जो चलाए गए थे वो मौर्योत्तर काल में चलाए गए थे और गुप्त शासकों ने सबसे ज्यादा सोने के सिक्के चलाए थे। तो अगर प्रश्न में आता है सबसे ज्यादा सिक्के किसके शासनकाल में चले, तो मौर्योत्तर शासनकाल में। ठीक है, सोने के सिक्के सबसे ज्यादा किसके शासनकाल में चले, तो गुप्त शासकों ने सबसे ज्यादा सोने के सिक्के चलाए। वहीं गुप्तोत्तर काल में सबसे कम सिक्के चलाए गए थे। ठीक है, आगे बात कर लेते हैं अब। ये इंपॉर्टेंट चीज थी हमारे पुरातात्विक शास्त्र यानी कि अभिलेख और सिक्कों के बारे में। अब हम शुरू करते हैं कहाँ से, यूपी में कहाँ पे कौन सी चीजें पाई गई हैं। आप देखोगे कि महाजनपद, 16 महाजनपद थे जिनमें से 8 महाजनपद यूपी में थे। यहाँ से क्वेश्चन बहुत बनते हैं। ठीक है, तो उत्तर प्रदेश का इतिहास शुरू करते हैं। गंगा मैदानी क्षेत्र में स्थित होने के कारण से किस नाम से जाना जाता था, मध्य देश के नाम से जाना जाता था।
अब यहाँ से शुरू हो जाता है हमारा प्राचीन इतिहास का क्लासिफिकेशन, क्योंकि ये हमारी पहली क्लास है, क्लासिफिकेशन देखेंगे एंड then इसके बाद नेक्स्ट क्लास में हम इसके आगे का डिस्कस करेंगे। तो हमारे जो प्राचीन इतिहास उसको तीन भागों में डिवाइड किया गया है। कौन कौन से तीन भाग? एक प्रागैतिहासिक काल, दूसरा आपका आ जाता है आदि ऐतिहासिक काल और तीसरा आ जाता है आपका ऐतिहासिक काल। प्रागैतिहासिक काल का जो समय माना गया है उसको माना गया है मानव उत्पत्ति से तीन हजार ईसा पूर्व तक की। और प्रागैतिहासिक काल उसमें कहते हैं जहां पर हमको इतिहास को जानने के लिए कोई मजबूत साक्ष्य नहीं मिले, ठीक है, बहुत ऑथेंटिक सोर्स नहीं मिले कि हम यहाँ पर इतिहास को समझ पाए, तो उसको हम प्राग ऐतिहासिक काल की श्रेणी में रख देते हैं। और यहाँ पर आपकी पाषाण संस्कृतियाँ जितनी भी हैं वो प्राग ऐतिहासिक काल में आती हैं। इसके बाद आते हैं आदि ऐतिहासिक काल। यहाँ से हमें सोर्स मिलना शुरू हो गए थे इतिहास के जानने को, तो इसको हम आदि ऐतिहासिक काल कहते हैं। और जहाँ जहाँ पर हम सिंधु घाटी और ऋग्वैदिक काल की बात करते हैं, इसका जो काल था वो तीन हजार ईसा पूर्व से लेकर के छह सौ ईसा पूर्व तक था। इसके बाद बात करेंगे ऐतिहासिक काल की, जहां पर हमें पूर्णतया साक्ष्य मिले, राजाओं के बारे में हमें पता है, पुस्तकें भी मिलने लगी। तो ये आपका कुछ मगध या मौर्योत्तर, अब मौर्य काल से देखोगे तो शुरू होता है, ठीक है। इसको हम रखते हैं ऐतिहासिक काल की श्रेणी में। आगे बात कर लेते हैं अब प्रागैतिहासिक काल का अगेन क्लासिफिकेशन किया जाता है तीन भागों में। कौन कौन सा? पूरा पाषाण काल, ठीक है, मध्य पाषाण काल और नव पाषाण काल। यहाँ पे हम पढ़ेंगे कब खेती का आविष्कार हुआ, अग्नि का आविष्कार कब हुआ, ठीक है, पहिया कहाँ पर कौन सी चीज मिली, और स्थल यानी कि पूरा पाषाण काल स्थल उत्तर प्रदेश में कहाँ मिले हैं, मध्य पाषाण काल स्थल उत्तर प्रदेश में कहाँ मिले हैं, नव पाषाण काल स्थल उत्तर प्रदेश में कहाँ मिले हैं। अगेन यहाँ पर पूरा पाषाण काल का तीन भागों में डिवाइडेशन करा जाता है, लेकिन इससे पहले हम टाइम ड्यूरेशन देखते हैं। पांच लाख से दस हजार का समय माना जाता है पूरा पाषाण काल का। मध्य पाषाण का दस हजार से छह हजार माना जाता है, कई बार यहाँ पर सात हजार दिया होता है, तो यहाँ पर दो आपको देखने को मिलेंगे। कुछ जगह आपको सात मेंशन होगा और कुछ जगह आपको छह दिया गया होगा, ठीक है। तो इसमें आपको कंफ्यूज नहीं होना है। आगे बात कर लें नौ पाषाण काल की, तो ये छह हजार से हमारा एक हजार ईसा पूर्व तक माना जाता है। इसका अगेन पूरा पाषाण काल का तीन भागों में क्लासिफिकेशन किया जाता है। किन किस में? निम्न पुरापाषाण काल, मध्य पुरापाषाण काल और उच्च पुरापाषाण काल। निम्न पुरापाषाण काल का जो समय है वो पांच लाख से पचास हजार ईसा पूर्व है। मध्य पुरापाषाण काल का जो समय है वो पचास हजार से चालीस हजार ईसा पूर्व है, और वहीं उच्च पुरापाषाण काल का जो समय माना जाता है वो नब्बे हजार से दस हजार माना जाता है। तो अब यहाँ पर हमें पढ़ना क्या है उत्तर प्रदेश के पॉइंट ऑफ व्यू से कि कहाँ पर किस जिले में ये पाए गए हैं इनके साक्ष्य, ये हमें पढ़ने हैं। प्रयागराज में कहाँ पे क्या पाया गया है, कौन कौन से जिलों में क्या पाया गया है, और यही आपका यूपी स्पेशल में पूछा जाता है हिस्ट्री से संबंधित, तो इन्हीं के बारे में हम चर्चा करेंगे। तो ये तो थी आज की क्लास जो हमने आज यहाँ तक कंप्लीट किया है। इसके बाद नेक्स्ट क्लास हम शुरू करेंगे, यानी कि क्लास टू, जिसमें हम इसके आगे बारे में कंटिन्यू करेंगे और चर्चा करेंगे। तो मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में, तब तक के लिए धन्यवाद। लाइक शेयर सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें।